कि जिनका नहीं देखा हुआ है एक बार आप फिर से देख सकते हैं कि सिंप्लेक्स पर सॉलवर इसी समकूल एक एक बार करके देखते हैं ठीक है तीन कॉलम में मैं डेटा लिख रहा हूं एक्स वाइए जड़ मुझे आपके एक रिपोर्ट दिखाना है वो रिपोर्ट का इंटर्पेटेशन का फाइदा क्या है मतलब Microsoft Excel ने कितना दिमाग लगा के सोचा होगा कि लोगों को ये सब का ज़रत पढ़ सकता है ये क्या वेल्यू स्टोड़ा बुली तो 1, 1, 1 टोटल कितना अवेलेबल है बुली ना 100 ये हुआ एंजीनियरिंग का ठीक है फिर क्या है लेबर जल्दी बोली ना क्या है 10, 4, 5 टोटल कितना है 600 एडमिन 2, 2, 6, 300 ठीक है the final answer of max profit would come here इन तीन में इन तीन में final answer of आपको max profit मिलेगा sorry, final answer of quantity produce मिलेगा और max profit से इस box में मिलने वाला है एक दो formula बैढ़ाना पड़ता है आपको equal to यह है resource used का formula equal to यहां पे जो quantity produce होगा multiplied by इसका engineering का hours plus जो भी quantity produce होगा multiplied by इसका hours plus जो भी quantity produce होगा multiplied by इसका hours अभी तो 0 आना है यह है बिकाज यहां पे कोई value नहीं है आप यहां पे एक एक दो डाल देजिए तो cross check हो जाएगा कि आपका formula साई जा रहा है कि नहीं जा रहा है अब इकल तो वापस इसी तरीके से इस इंटो यह प्लस इस इंटो 4 प्लस 2 इंटो 5 इकल तो प्लस इंटो यह प्लस इंटो यह प्लस इस इंटो यह होग्या एक और formula लगेगा max profit अच्छा profit per unit मेरे को नोट करहिए यह 10, 6 और 4 तो equal to profit per unit इंटो quantity produced प्रफिते पाए परफिटतो रीचेप्रफिते हंती स्थाओ प्रफितो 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 औ्स ब enabling थेञीचे प्रफितो यह रहे ने उफनिव सिता ₦श क को जिरो से, ये भी जिरो, तो सब जिरो पर मैंने लाकर छोड़ दिया है, to indicate कि देखना है यहाँ पर value कैसे change हो जाता है, answer क्या आता है, okay, solver add-in कहां मिलता आपको यहाँ है न, excel options में जाके add-ins में, आपको जहाँ पर inactive applications में आपके list में, solver add-in बोलकर add-in मिलेगा, जिसको आप आपको double click करके, go में जाकर, उसको solver add-in को check करके, okay कर लेना है, तो वो activate हो जाएगा, और फिर data में आपको solver करके एक button मिलेगा, solver में गए, set target cell मांग रहा है, मतलब इसमें आपको final answer जहाँ पर चाहिए, profit का या cost का वो आपको बताना है, तो final answer में वो target cell यह है, कई बार वो automatic पगड़ लेता है, जैसे अभी हम बंद किया न, automatic पगड़ लिया था, max profit यहाँ पर पता चल जाता है कि इदर आप वो formula formula set की है, और max करना है कि min करना हो ली दीजिए, भी max करना है, by changing cells में आपको select कर देना है, जो quantity produce के लिए होंगे, उसको बस drag करके select कर देना select कर दिया, हो गया, फिर हमें इसमें आ गया, इधर आ गया result, फिर subject to constraints मांग रहा है, constraints add करेंगे, add में हम लोग लिखेंगे, जो used है, that should be less than equal to, constraint क्या है, कि available 100 है, और add करना है, तो ये used है, that is another less than equal to, constraint है, ये, फिर add गया, फिर used है, less than equal to sign यहां पर है, तो constraint में आके add करना है, ये self, type नहीं करना है, यहां पर selection ही होता है, वो type करने देगा भी नहीं आपको, आपको selection ही करना होगा, और को add नहीं करना तो okay, वो तीनों constraint को यहां पर दिखा दिया, options में गए, यहां पर assume linear model, assume non negative में click किया, okay हुआ, solve button दबाते ही, answer सारे बदल जाएंगे, 733.33 आएगा, आगया, 733.33, and x का answer ता 100 by 3, यानी 33.33, y का answer ता 200 by 3, यानी 66.67, z का answer 0 आया, resources used में देख लीजे, available 100 था, used था 100, used हुआ 100, 600 का 600, और admin का 300 का 200, अब अगर आप answer report generate करते हो न, यहां पर, यह answer report जब generate हुआ, तो यहां एक अलग work sheet खुल जाता है, हम लोग उसमें जाके देखना चाहरे है, what is the answer report, यह देखें, answer report में क्या लिखके दिया है हम लोग को, slack देख रहे है, slack, word slack, can you see here, admin में कितना है, 100, binding, binding, not binding का मतलब है, यह दो bottle neck है, एक non-bottle neck, bottle neck को binding बोलके दिखा देता है, status binding, अब आपको और एक चीच जानने का मन होगा, कि opportunity cost NER, वो भी है के नहीं, उसको भी check कर रहे है, तो मुझे वापस एक बार solver को use करने दीए, वो solve किया हुआ है, लेकिन एक बार वापस click करूँगा, वो result सारा वह ही है, क्योंकि सब चीच उसमें check कर लिया था, मैंने वह ही selection पे, sensitivity report निकालेंगे, sensitivity report में double click किया, यहाँ पर report आया, इधर जाके दिखिए, shadow price, दिख रहा है ये, engineering का shadow price है 3.33, यानि 10 by 3, correct, और labor का shadow price है 2 by 3, यानि 0.667, दिख रहा है आपको एक एक ख्लिक में, और admin का shadow price 0 है, क्यों है, क्योंकि उसमें idle time है, उसका shadow price नहीं है, इसी सोचा वो लोग ने भी कि यह सब चीज़ को चाहिए ही, मतलब यह का एक final solution का एक answer है, जो आपको exam में हो सकता है, इसी कोई simplex table में convert करके देगा और बोले का पढ़के बताओ, symbolic way में है, ओके?